लगू योग निद्रा में आपका स्वागत है अपने मन में मुश्कान जगाएं और पीठ के बल लेट जाएं चादर ओड़ना चाहें तो चादर ओड़ लें बाजू सीधे साइड में रखें हथेलियें आकाश की और पलकों को धीरे धीरे बंद करें शरीर तथा गर्दन को हिलाते हुए सुविधा जनक स्थिती में आ जाएं और जल्द से जल्द निश्चल हो जाएं सबसे पहले फिर्फडों में से बासी हवा मुँ के रास्ते बाहर निकालें और नाक के रास्ते भरें फिर नाक के द्वारा लंबे सांस लें और छोडें किन्तु जोर नहीं लगाना है हर श्वास लिते समय मन में मुस्कान जगाएं और छोडते समय शरीर धर्ती को समर्पन करें तथा शरीर को सितिर होते हुए अनुभव करें योग निद्रा से भरपूर लाफ के लिए जहां तक हो सके निश्चल रहें और नींद को हावी ना होने दें अंतर मुखी तो रहें किन्तु चित की वृती को जोर से एकाग्र न करें अब विपासना में ध्वन्यों की और ध्यान देते हैं पहले सबसे दूर की आवाजों पर जैसे ही एक ध्वनी पहचान में आती है उसे छोड़ दूसरी को पकड़ लें तक पश्चात उनसे करीब की आवाजों को पहचाने अपने कमरे से निकलती आवाजों को पहचाने और अंत में अपने सांसों की आवाजों को पहचाने अथ्वा और कोई आवाज जो आपके शरीर से निकलती हो अब अंग निवास क्रिया शुरू होती है जिस जिस अंग पर मन को रखने के लिए बोला जाएगा उस उस अंग का ख्याल करना मन ही मन उसका उच्चारन करना अंग को हिलाना नहीं और नीद को रोकना दाइने हाथ का अंगुठा दूसरी अंगली तीसरी अंगली चौती अंगली पांच्वी अंगली हतेली हतेली का नीचे वला भाग कोहनी कंधा बगल कमर दाहनी जांग गुठना पिंडली तखना एडी तल्वा पैर का उपर वला भाग दाहने पैर का अंगुठा दूसरी अंगली तीसरी अंगली चौती अंगली पांच्वी अंगली सोना नहीं अब चलिये बाई तरफ बाई हात का अंगुठा दूसरी अंगली तीसरी अंगली चौती अंगली पांच्वी अंगली हथेली हथेली का नीचे वला भाग कोहनी कंधा बगल कमर बाई जांग गुठना पिंडली तकना एडी तल्वा बाई पैर का उपर वाला भाग अंगुठा दूसरी अंगली तीसरी अंगली चौती अंगली पांच्वी अंगली नीन्द को रोखिये अब इसी क्रिया को तेजी से करेंगे दाएं हाथ का अंगुठा दूसरी अंगली तीसरी अंगली चौती अंगली पांच्वी अंगली हतेली हतेली का नीचे वाला भाग कलाई कोहनी कंधा बगल कमर दाएं जांग गुटना पिंदली तक्षना एडी तलवा दाएं पैर का उपर वाला भाग अंगुठा दूसरी अंगली तीसरी अंगली चौती अंगली पांच्वी अंगली सोना नहीं मन में दौराना बाइं तरफ चलेंगे बाइं हात का अंगुठा दूसरी अंगली तीसरी अंगली चौती अंगली पांच्वी अंगली हथेली का नीचे वाला भाग, कलाई, कोहनी, कंधा, बगल, कमर, बाई, जांख, घुटना, पिंडली, तखना, एडी, तल्वा, पैर का उपर वाला भाग, अंगुठा, दूसरी अंगली, तीसरी अंगली, चौती अंगली, पाँच्वी अंगली जहां चरीर और धर्ती एक दूसरे को चू रहे हैं, अब अपने मन को वहां ले जाओ दाहिने एडी और जमीन, बाई एडी और जमीन, दाई पिंडली और जमीन, बाई पिंडली और जमीन, दाया नितंब और जमीन, बाया नितंब और जमीन, पीट, पूरी पीट और जमीन, दायां बाजू और जमीन, बायां बाजू और जमीन, दायां पुट्था और जमीन, बायां पुट्था और जमीन, बीच में प्रिदय और जमीन, सर का पीछे वाला हिस्सा जो भूमी को छू रहा है और जमीन सर का उपर वाला भाग और अब सामने के और आएं पूरा कपाल दाएं भों बाएं भों दोनों के बीच भों मद्य दाएं पलक बाएं पलक दाएं आख बाएं आख दाया कान बाया कान दाया कपोल बाया कपोल नाक की नोक, दाइं नसी का छिद्र, बाइं नसी का छिद्र, उपर का होंट, नीचे का होंट, दोनों होंट, एक साथ, थोड़ी, दाया जबडा, बाया जबडा, गला और गर्दन सर के पीछे वाद भाग, सर के उपर वाद भाग, पूरा चेहरा, तिनों एक साथ, पूरा सर एक साथ, पूरा सर, पूरा सर, पूरा सर. नीचे दाईं हसली की हड़ी, बाईं हसली की हड़ी, तोनों के नीचे सीना, सीने में दाईं और दायां फेफडा, बाईं और बायां फेफडा, मद्ध में हृदय, दोनों फेफडे और हृदय, एक साथ, पूरा सीना, एक साथ, सीने के नीचे पेट, पेट के दाईं और जिगर, बाईं और जठार, मद्ध में नाभी, नाभी के नीचे वाला पेट, नाभी के नीचे वाला पेट, नाभी के उपर वाला पेट, दोनों एक साथ, पूरा पेट एक साथ, पूरा पेट, पूरा सीना, एक साथ, पूरा धर, पूरा धर, नीद को रुखिये, जागते रहिये अब शरीर के मुख्य भाग धाई टांग, धाई टांग पूरी, धाई टांग पूरी बाई टांग, बाई टांग पूरी, बाई टांग पूरी दोनों टांगें एक साथ, दोनों टांगें एक साथ, दाया बाजू, दाया बाजू, पूरा, बाया बाजू, बाया बाजू, पूरा, दोनों बाजू, एक साथ, सर धड़ बाजू और टांगे एक साथ सब के सब एक साथ पूरा शरीर एक साथ पूरा शरीर पूरा शरीर पूरा शरीर अब शरीर में जो चक्र है उनका ख्याल करेंगे सब से नीचे मल और मूत्र द्वार के मध्य में अपने मन को ले जाईए यह मुलाधार चक्र है मुलाधार मेरु दंड के सब से निम्न भाग में अपने मन को स्थापित करें यह है मनिपुर चक्र मनिपुर रिदय के पीछे मेरु दंड के अंदर अपने मन को ले जाईए यह है अनाहट चक्र अनाहट कंट के पीछे गर्दन में सर और धर्ड जहां मिलते हैं वहां है विशुद्धा चक्र विशुद्धा दोनों भोहों के मध्य में जो स्थान है उसके ठीक पीछे प्रेन के अंदर अपने मन को स्थापित करें यह है आजना चक्र आजना इसके उपर जहां हिंदु लोग शिखा रखते हैं वहां अपने मन को ले जाईए यह है बिंदु विसर्ग बिंदु विसर्ग से उपर सर्ग के मध्य में जहां बच्पन में सरकोमल रहता है वहां अपने मन को स्थापित करें यह है सहस्रारा चक्र सहस्रारा अब हर चक्र का ख्याल करेंगे मन ही मन उच्चारन भी करेंगे मुलाधर स्वाधिस्थान, स्वाधिस्थान मनिपर, मनिपर अनाहत, अनाहत विशुधा, विशुधा आजना, आजना बिन्दू, बिन्दू, सहस्रारा, सहस्रारा बिन्दू, बिन्दू, आजना, आजना विशुधा, विशुधा अनाहत, अनाहत बनिपर, मनिपर स्वाधिस्थान, स्वाधिस्थान मुलाधर, अब तेजी से ख्याल करेंगे मुलाधार स्वादिस्थान स्वादिस्थान मनीपुर मनीपुर अनाहट अनाहट विशुधा विशुधा आजना आजना बिंदू बिंदू सहस्रारा सहस्रारा बिंदू बिंदू आजना आजना विशुधा विशुधा अनाहट अनाहट मनीपुर मनीपुर स्वादिस्थान स्वादिस्थान मुलाधार मुलाधार स्वादिस्थान स्वादिस्थान मनीपुर मनीपुर अनाहट अनाहट विशुधा विशुधा आजना आजना बिंदू, बिंदू सहस्रारा, सहस्रारा बिंदू, बिंदू आजना, आजना विशुधा, विशुधा अनाहत, अनाहत मनीप, मनीप स्वादिष्था, स्वादिष्था मुलाधा अब योग लिद्रा समाप्ती के और है अपने श्वास के प्रती सचेत हो जाए श्वास को आते जाते नासिका और पेट से मैसूस करें और जहाँ जहाँ शरीर भूमी को छूता है वहाँ वहाँ अपनी चेतना को ले जाए और लंबे सांस लेते हुए अपने चारों और के वातावर्ण से परिचित हों उंगलियों और अंगूठों को हिलाते हुए पूरे शरीर में चेतना का संचार करें और ये था शक्ती करवट लेते हुए उठ जाएं योग निद्रा स्माप्त हुई करें ये जाएं ब्हुत्प, अर खी बांप्तुरत आ शक्ती, का वातावर्ण से पर अईरिप्स PRESIDवाट शौझ में चाहर को it